मेरे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। और हमने इस क्लासेस में लास्ट क्लास थी हमारी, उसमें हमने भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में अध्ययन किया था और अब तक जितने भी ज्ञानपीठ पुरस्कार दिए गए थे उन पर मैंने चर्चा की थी। आज मैं हिंदी साहित्य का सर्वोच्च पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, जिसकी मैं यहाँ पर चर्चा कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं इसकी बात करूँ, साहित्य अकादमी पुरस्कार है वो भारत में जो संविधान की जो अधिकृत 22 भाषाएँ हैं, संविधान की अनुसूची में जो मान्यता प्राप्त 22 भाषाएँ हैं उनको दिया जाता है। और 22 भाषाओं के साथ में राजस्थानी की बात करें और अंग्रेजी भाषा की बात करें तो इन दोनों भाषाओं पर भी साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाता है। तो कुल मिलाकर बात करें तो 24 भाषाओं को भारतीय साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाता है। इसके बाद मैं बात करूं कि किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट उत्कृष्ट साहित्य लेखन के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। इसके बाद में अगर आगे बात करूं कि यह किस एजेंसी के द्वारा दिया जाता है, तो यह भारतीय साहित्य साहित्य अकादमी भारत सरकार द्वारा दिया जाता है। बात करें कि इसके पुरस्कार में क्या-क्या राशि दी जाती है, तो हमने ज्ञानपीठ पुरस्कार की भी बात की थी और इसमें भी मैं बता दूं, इसके पुरस्कार राशि में एक ताम्रपत्र दिया जाता है। ताम्रपत्र के साथ साथ सन उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ तिरासी से पहले इसको पाँच हज़ार रुपये राशि दी जाती थी और उन्नीस सौ तिरासी में इस राशि को बढ़ाकर दस हज़ार रुपये कर दिया गया था। और उन्नीस सौ तिरासी के बाद में अगले पाँच साल में उन्नीस सौ अट्ठासी में इसी राशि को बढ़ाकर पच्चीस हज़ार रुपये कर दिया गया था। और उसके बाद में बात करूँ मैं सन 2001 ईस्वी में इस राशि को चालीस हज़ार रुपये तक कर दिया गया था और सन 2003 में इस राशि को बढ़ाकर पचास हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये कर दिया गया था।
मसी करो है वो मेरो दीदी। अरे बोले।
सन 2003 में इस राशि को बढ़ाकर पचास हज़ार रुपये कर दिया गया था और उसके बाद में अब वर्तमान की बात करें तो यह राशि है एक लाख रुपए के साथ में ताम्रपत्र दिया जाता है। तो वर्तमान में भारतीय साहित्य अकादमी की जो राशि है वो एक लाख रुपए तक की राशि है। और इसके बाद में अगर चर्चा करूँ मैं, इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ पचपन में। पहला भारतीय ज्ञान पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। तो मैं इनकी रचना रचना का जो समय है या वर्ष है, किस वर्ष में यह पुरस्कार दिया गया, और इसके बाद में अगर बात करूँ रचनाकार, और इसके बाद में बात करूँ मैं रचना, कि किस रचना के लिए कौन सा पुरस्कार दिया गया और कौन से सन में दिया गया, तो उसकी मैं चर्चा यहाँ पर कर रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करूँ कि हमने शुरुआत की बात की थी उन्नीस सौ पचपन में पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। तो यह रचनाकार थे माखनलाल चतुर्वेदी। माखनलाल चतुर्वेदी। इसकी जो काव्य रचना है वो हिम तरंगिणी। पूछा भी जाता है कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है हिम तरंगिणी जो रचना है वो किसकी है, और साहित्य अकादमी पुरस्कार जो पहला पुरस्कार है वो हिम तरंगिणी पर मिला है, माखनलाल चतुर्वेदी को मिला है। इसके बाद में बात करूं उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में वासुदेव शरण अग्रवाल, वासुदेव शरण अग्रवाल को दूसरा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला और उनकी जो काव्य कृति है वो पद्मा, पद्मावत संजीवनी व्याख्या इनके द्वारा व्याख्या की गई और इस व्याख्या पर इनको भारतीय साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। उसके बाद में उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में आचार्य नरेंद्र देव, आचार्य नरेंद्र देव को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार का तीसरा संस्करण इनको दिया गया। और इनका काव्य ग्रंथ की बात करें तो इनका एक दर्शन है, उस दर्शन पर उनको पुरस्कार मिला है। उस दर्शन की बात करूं मैं बौद्ध धर्म दर्शन, बौद्ध धर्म दर्शन, और ये एक तरीके का काव्य की बात करें तो दर्शन काव्य परंपरा के अंतर्गत आता है। इसके बाद में उन्नीस सौ अट्ठावन का जो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार है, उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में राहुल सांकृत्यायन, सांकृत्यायन को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है मध्य एशिया का इतिहास। सॉरी, ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है उनको मध्य एशिया का इतिहास। और यह एक तरीके का इतिहास से संबंधित काव्य का संस्करण है। इसके बाद में बात करूँ मैं 1960 ईस्वी में 1960 ईस्वी में सुमित्रा नंदन पंत को, सुमित्रा नंदन पंत को भारतीय जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है वो मिला है। और उनकी काव्य ग्रंथ काव्य ग्रंथि की, सॉरी, काव्य रचना की बात करेंगे तो कला और बूढ़ा चाँद, कला और बूढ़ा चाँद इनका है काव्य। इनके ऊपर इनको 1960 का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। और सुमित्रा नंदन पंत की बात करें तो चिदम्बरा पर उनको पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिला था उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। ये भी आपको ध्यान रख लेना है, पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार भी सुमित्रा नंदन पंत को मिला है, ये भी हमें ध्यान रखना है। इसके बाद में बात करें उन्नीस सौ अट्ठावन के बाद में एक उनसठवां वर्ष चूक गया था तो उसको रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर को पुरस्कार साहित्य अकादमी दिया गया। संस्कृति के चार अध्याय, संस्कृति के चार अध्याय जो भारतीय संस्कृति से संबंधित है, उनको भारतीय संस्कृति से संबंधित है, इनको उन्नीस सौ उनसठ का जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है वो दिया गया है। इसके बाद में उन्नीस सौ इकसठ की बात करूं मैं तो उन्नीस सौ इकसठ में उन्नीस सौ इकसठ में भगवती चरण वर्मा, भगवती चरण वर्मा को उन्नीस सौ इकसठ का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। और उनकी काव्य ग्रंथि की बात करेंगे तो भूले बिसरे चित्र, यह भी प्रश्न बहुत सारी नेट की एग्जाम में पूछे जाते हैं और ये पूछे जाना, पूछे जाने वाला सवाल है। भोले सॉरी भूले बिसरे चित्र, ये भगवती चरण वर्मा का उपन्यास है और उन्नीस सौ इकसठ को काव्य साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला है उनको। उन्नीस सौ बासठ की बात करूं मैं तो ये एन ए था, not available, यानी किसी को भी पुरस्कार नहीं दिया गया था इस समय। उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी की बात करूं मैं, अमृत राय जो प्रेमचंद जी के बेटे थे उनको दिया गया है और उन्होंने प्रेमचंद कलम का सिपाही जीवनी लिखी थी, उस जीवनी पर उन्हें भारतीय साहित्य अकादमी का ज्ञान, सॉरी, भारतीय साहित्य अकादमी पुरस्कार उनको दिया गया था। और उन्नीस की बात करूं मैं तो अज्ञेय जी को उन्नीस में हीरानंद सच्चिदानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी, इनको आंगन के पार द्वार काव्य पर, आंगन के पार द्वार इनका काव्य है और उन्नीस का उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। आगे नेक्स्ट उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी की अगर बात करी जाए तो उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में डॉक्टर नगेंद्र को, डॉक्टर नगेंद्र को रस सिद्धांत पर, रस सिद्धांत पर भारतीय साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है और यह है डॉक्टर नगेंद्र की विवेचना की श्रेणी में आती है। उन्नीस सौ पैंसठ का साहित्य अकादमी के बाद उन्नीस सौ छियासठ की बात करूं तो जैनेन्द्र कुमार को, जैनेन्द्र कुमार को यह पुरस्कार मिला और जैनेन्द्र कुमार की जो काव्य रचना है मुक्तिबोध, मुक्तिबोध पर यह पुरस्कार दिया गया और मुक्तिबोध जैनेन्द्र कुमार का उपन्यास माना जाता है। इसके बाद में बात करें उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था अमृतलाल नागर को और अमृतलाल नागर की रचना है अमृत और विष उपन्यास है इनका और सबसे बड़े उपन्यासकार माने जाते हैं अमृत और विष। इनका उपन्यास, इन, इस उपन्यास पर उन्नीस सौ सड़सठ का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। सन उन्नीस सौ अड़सठ की बात करें तो उसके बाद में हरिवंश राय बच्चन, हरिवंश राय बच्चन को भारत साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला है और उनका जो व्यंग्य है दो चट्टाने, दो चट्टाने पर उनको यह पुरस्कार दिया गया है। इसके बाद में बात करूं सन उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में श्रीलाल शुक्ल को राग दरबारी,
बकरे दिया मेरा
श्रीलाल शुक्ल,
हाँ
श्रीलाल शुक्ल को राग दरबारी उपन्यास पर ज्ञानपीठ साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। और 1970 की बात करूं तो 1970 में रामविलास शर्मा को, रामविलास से शर्मा की बात करें तो निराला की साहित्य साधना इनकी जीवनी लिखी गई है। निराला की साहित्य साधना या निराला जी की जीवनी पर आधारित काव्य ग्रंथ है और उसके ऊपर 1970 का भारतीय साहित्य अकादमी पुरस्कार उनको दिया गया है। तो बाकी 1970 के बाद के सेकंड पार्ट में हम पढ़ेंगे इसके बारे में। तो आज के लिए इतना, धन्यवाद।